दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जो आज हम राजनीतिक बात करने जा रहे हैं उसका मुद्दा है, क्या मायावती फिर एक बार राजनीति के शिखर पर पहुंच सकती हैं? यानी क्या दलित बहुजन पिछड़े समाज की वो एक छत्र नेता फिर से बन सकती है, जो उन्होंने पिछले दशक में या 10 12 14 साल में अपना आधार खोया है, क्या उसे वो पुनः पा सकती हैं? और पा सकती हैं तो कैसे पा सकती हैं? तो दोस्तों, इस मुद्दे पर बड़ा चिंतन मनन चल रहा है। बहुजन समाज के बुद्धिजीवी भी इस पर चिंतन मनन कर रहे हैं। दोस्तों, इसमें तो दो राय है नहीं। बेशक पिछले दशक में वो राजनीति में बहुत सफल नहीं रही, जब से भाजपा का राज आया या भाजपा सत्ता में आई उत्तर प्रदेश में और पूरे देश में, तो उनका राजनीतिक ग्राफ बहुत तेजी से गिरा। अब उसके कारण क्या है, उसकी विवेचना तो हर एक कोई अपने अपने तरीके से कर रहा है, लेकिन उस मुद्दे पर कि भाई वो क्यों ना कामयाब रही, बसपा का इतना ग्राफ नीचे कैसे गिर गया, इस पर बहुत चर्चा हो चुकी है। लेकिन अब जो चर्चा नई उभर कर सामने आ रही है, या बुद्धिजीवी मान, मान रहे हैं या देश के वरिष्ठ पत्रकार मान रहे हैं, उनका कहना है कि निसंदेह मायावती दलित समाज का, भारत का आज भी सबसे बड़ा चेहरा है। लेकिन कथित रूप से उनके कई गलत फैसलों के चलते उनका आधार खिसका, बड़ी संख्या में दलित भी उनको छोड़ गए, उनका अपना जाटव समाज भी उनसे खिसक लिया, बहुजन समाज का जो वोटर था बड़ी संख्या में चले गए, मुस्लिम भी उनका बहुत बड़ा वोटर रहा है, उसने भी साथ देना लगभग छोड़ दिया।
और यहाँ तक कि एक एक करके जो बसपा से या बहुजन समाज के बड़े बड़े नेता थे, बड़े बड़े स्तंभ थे, जिन्होंने मायावती जी के साथ बसपा को मजबूती से खड़ा किया, बड़े स्तंभ थे और उत्तर प्रदेश में अकेले दम पर बसपा को सत्ता में लाने के काम किया, वो स्तंभ भी लगभग सब ढह चुके हैं। या तो वो हालात को देखते हुए पार्ट बसपा को छोड़ गए हैं। न केवल बहुजन समाज के नेता, मुस्लिम समाज के नेता, इवन जाटव समाज के नेताओं ने बसपा को छोड़ा है, बल्कि लगभग एक बड़ी लंबी कतार है जिन्होंने बहुत सारे कारणों के चलते बसपा को छोड़ा। या जो मायावती हैं, बहन मायावती, वो तुनक मिजाज उनको माना जाता है। वो सुबह उठेंगे, कब किसका पत्ता काट दें, कब किसको पद से हटा दें, उनका कोई पता नहीं चलता है। गैर बहरहाल हमारी राजनीति का या हमारी जो आज का मुद्दा है वो ये नहीं है। मुद्दा ये है कि क्या वो राजनीति में नए सिरे से रिवाइव कर सकती हैं, पुनः वो राजनीतिक ताकत पा सकती हैं, और पा सकती हैं तो कैसे पा सकती हैं, ये चर्चा का विषय है। और इस पर जो है कहा जा रहा है कि अब वक्त जिस तरीके से बदला है, जो कथित रूप से ये माना जाता है कि ED, CBI, income tax department के खौफ से वो भाजपा हाई कमान के सामने एक बार झुकी तो झुकती चली गई, और जब वो झुकी तो पार्टी बिखरती चली गई और पार्टी लगभग जमीन पर आ गिरी। तो अब बुद्धिजीवी कह रहे हैं कि अब बद, माहौल बदला है, जिस मजबूती से इंडिया गठबंधन आगे आया है, लोकसभा चुनावों में मजबूती से भाजपा को जवाब दिया है और लोकसभा में जो माहौल बदला है और कई फैसले सुप्रीम कोर्ट से ऐसे आए हैं कि अब ED, income tax department, CBI वो आतंक विरोधी दलों के नेताओं के ऊपर नहीं मचा पाएंगी, उन्हें आसानी से गिरफ्तार नहीं कर कर पाएंगी, उन्हें जेलों में नहीं डाल पाएंगी, जिसके खौफ से मायावती, कथित रूप से मायावती और कई नेता चुप करके बैठ गए थे। और जिन नेताओं ने भाजपा हाईकमान के कहने के अनुसार अपनी राजनीतिक धारा नहीं बदली, उनको जेल में जाना पड़ा, जिनमें दो दो मुख्यमंत्री भी हैं, अब नेता हैं, सांसद हैं, विधायक हैं, विपक्षी दलों के बड़े नाम हैं। लेकिन अब माहौल जो है बिल्कुल बदला हुआ सा लग रहा है। और अब राजनीतिक पंडितों का कहना है कि मायावती जी के लिए और बहुजन समाज पार्टी के लिए नई पारी खेलना और नए सिरे से बसपा को ऊपर उठाना, बुलंदियों पे पहुंचाना और सत्ता तक पहुंचाने का वक्त आ गया है। और यदि अभी नहीं तो कभी नहीं। उसके लिए कई बुद्धिजीवी मानते हैं कि उसके लिए मायावती जी को क्या करना होगा। करना ये होगा कि मजबूती से सत्ताधारी दल भाजपा के खिलाफ, उस भाजपा के गलत फैसलों के खिलाफ मजबूती से आवाज़ उठानी होगी। सड़क पर बहुजन समाज के खिलाफ होने वाले, महिलाओं के खिलाफ होने वाले किसी भी अत्याचार के खिलाफ उन्हें न केवल बयानबाजी से काम चलाना होगा, बल्कि अपने समर्थकों के साथ, हजारों समर्थकों के साथ सड़कों पर उतरना होगा। कहने का तात्पर्य ये है कि बहन मायावती को अब अपने दिल से मोदी शाह का या भाजपा हाईकमान का खौफ जो था उसको उतार कर फेंक देना है और वो जिस दबंगई से पहले राजनीति करती थी उसी अंदाज में उन्होंने राजनीति करनी है। और यदि बदले माहौल में उन्होंने कड़े फैसले लिए, दबंगई से राजनीति शुरू की और न केवल उत्तर प्रदेश बल्कि पूरे भारत में दलित समाज में, बहुजन समाज में वो मैं ये मैसेज देने में कामयाब रही कि अब मैंने डरना बंद कर दिया है, बहुजन समाज ने डरना बंद कर दिया है और हम नए सिरे से पार्टी में जान फूकेंगे। बहुजन समाज के सभी नेताओं को जो छोड़ गए थे, जो वापस आना चाहते हैं, उनको सबको साथ लाएंगे और हो सके तो चंद्रशेखर आज़ाद जो हमेशा मायावती जी का सम्मान करते हैं, कभी भी अपने भाषणों में उन्होंने एक शब्द नहीं बोला है, वो चंद्रशेखर आज़ाद को भी साथ लेके चलेंगी। चूंकि चंद्रशेखर आज़ाद ने कभी भी उनके साथ चलने से इनकार नहीं किया, कभी भी एक शब्द उनके या बसपा के खिलाफ नहीं बोला। और भी इस तरीके के जो भी बहुजन समाज के नेता हैं या दलित समाज के नेता हैं, यदि मायावती जी उन सबको एक मंच पर ला लाने में कामयाब रहीं, ये अभियान चलाया कि जो बसपा से नेता बिछुड़ चुके थे, यदि वो बसपा के साथ जुड़ना चाहते हैं और मायावती उन्हें जोड़ना चाहती हैं, उसी मजबूती के साथ उन्हें मुस्लिम समाज को भी नए सिरे से बसपा के साथ जोड़ना होगा। यदि उन्होंने इस तरीके से बेखौफ होकर कदम उठाए और सत्ताधारी दल के जुल्मों के खिलाफ बुलंदी से आवाज़ उठाई, सड़कों पर उनके कार्यकर्ता उतरने लगे, तो दोस्तों जानकारों का मानना है कि मायावती एक बार पुनः सत्ता में लौट सकती हैं, बसपा सत्ता में लौट सकती है और उत्तर प्रदेश में एक बड़ी शक्ति के रूप में नए सिरे से उभर सकती है। कुछ बहुजन समाज के बुद्धिजीवियों का ये भी मानना है कि मायावती जी को नए फैसले तो लेने ही होंगे और नए फैसलों में ये भी शामिल किया जा सकता है कि वो इंडिया गठबंधन को साथ लेकर चलें, उनके साथ चलें। और इंडिया गठबंधन का मतलब है कि उत्तर प्रदेश में सपा के साथ भी चुनावी गठबंधन की राजनीति करें, तो शायद जो बसपा का वनवास था एक दशक से ज़्यादा का सत्ता से दूर रहने का, वो दूर हो सकता है। अब देखना यह है कि मायावती अकेले चलती हैं या भाजपा, जिसने बहुजन समाज को, बहुजन समाज पार्टी को बहुत नुकसान पहुंचाया है, बहुजन एकता को बहुत नुकसान पहुंचाया है, भारतीय संविधान के खिलाफ अभियान चलाया है, कई ऐसे मुद्दे हैं, चाहे वो नौकरियों का हो चाहे संविधान का हो, वो दलित विरोधी या बहुजन समाज विरोधी फैसले माने गए हैं कई, तो उनको भी उठाकर उनको आगे आना होगा, तभी मायावती को एक नया राजनीतिक जीवन दान मिल सकता है। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का मुद्दा कि मायावती कैसे मजबूती से दोबारा राजनीति में लौट सकती हैं और सफल हो सकती हैं। तो दोस्तों, देखते रहिए Desh Rojana. मिलते हैं कल फिर किसी नए मुद्दे के साथ। नमस्कार।